और मेरे साथ हैं जनारदन दोपहर के दो बच के पांच मिनट हो चुके हैं करनाटक विधान सबाद चुनाओं के नतीजों की तस्वीर लगभग साफ हो चुकी है बारती जनता पार्टी पूर्ण भहुमत से थोड़ा सा कम है करीब अभी तक के आकड़े बताएं हम तो 105 सीटों पर बढ़त बनाये हुए है और कॉंग्रेस पार्टी जो पिछले चुनाओं में 122 सीटों पर जीत दर्जी की थी वो 75 सीटों पर बढ़त बनाये हुए है इसके अलावा जनतादल सेकुलर पार्टी 39 49 सीटों पर है पर कॉंग्रेस 75 पर और जेटी ए 45 पर और अन्ने के खाते में 3 सीटे हैं बहुमत के लिए 112 सीटे चाहिए फिलहाल और बहुमत का आकड़ा भी थोड़ा दूर है बीजेपी से लेकिन अभी आगले आदे घंटे के बाद तस्वीर और स्पर्ष्ट हो जाएगी भारती जन्ता पार्टी के नेताओं ने जश्ट मनाना शुरू कर दिया है कारेकरताओं में भी उत्सा है और सभी पार्टी कार्यालियों पे रंग और पटाके ऐसे फूटना शुरू हो गए है अब ये वक्त है जब आपको देखना चाहिए कि क्या कारण थे कि भारती जन्ता पार्टी ने दक्षिन के उस राज जिमें जहां पिछली बार वो 40 सीटों पर महस सिमट गई थी इस बार क्या कारण रहे कि वो 100 से ज़्यादा सीटे ले किया ही और सरकार बनाने की स्थिती में पहुंच रही है करनाटा चुनाओं के ठीक पहले सिद्धरमयय सरकार ने धिर सारे दाओं के चले थे उसमें से एक दाओ था लिंगायतों को धार्मी कल्पसंख्या का दर्जा देने का भी लेकिन नरेंदर मोदी ने जब करनाटा का भियान शुरू किया उनके 10 दिनों में उनने 21 बाई से ज़ादा रहलियां की और नमुएप के जड़िए लाखों कारिकर्ताओं को संबोधित किया उसने सारे कॉंग्रेस के जो समी करन्ट थे उसको द्वस्त कर दिये इसके अलावा और क्या कारण आप देखते हैं करनाटक विधान साब चुनाओं में BJP की जीत के पहला कारण तो यही बड़ा साफ है कि BJP और उनके प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी हमारे प्रधान मंत्री उन्होंने करनाटक की जनता को यह विश्वास दिलाया कि उनकी जो चुनावी रण नितियां है या उसके बाद जो उनके मैनेफिस्टों है या उन्हों जो यूजनायल लेकर के आएंगे भविश्वने वो करनाटक की जनता के लिए प्रभावशाली होंगी और उनके लिए फायदे मंद होंगी तो जो प्राथमी कारण है वो यह है कि बिजेपी ने करनाटक में मद्दाताओं को विश्वास दिलाया कि वो आगामी सरकार के लिए सबसे बहतर पार्टी है प्रधानमंति नरेंदर मोदी कई बार रैलियों से इस बात का बखान करते रहे थे कि केंद्र सरकार बहुत सारी कल्यानकारी योजनाय चला रही है जिसमें फसल भीमा योजनाय या मैलाओं के लिए देशारी योजनाय है उस पर सिद्रमया की सरकार है वो रोडा बन रही है अगर प्रदेश में उनकी सरकार आती है तो केंद्र की योजनाय सीधे तौर पर प्रात्मीक तौर पर वहां पर प्राइमरी लेवल पर लागू कर दी जाएंगी इसका जनता ने उनकी बात का भरोसा माना इसके लावा क्या आपको लगता है कि जो एक बड़ा कारण रहा बीजेटी की जीद के लिए एसा कभी नहीं हुआ कि जो सरकार चल रही है वो अगली बात फिर से चुनी जाए तो करनाटक के जनता के मिजाज में धारना है कि जो सरकार ी नहीं उतरी है तो वो दोबारा दूसरी सरकार को चुनती है तो इस बार भी ये factor काम किया और इस बार भी जो है anti-combustive वैसे ही काम की जैसे 30 सालों से काम करती रही है इसमें नयापन नहीं है लेकिन एक बात है कि उस रिवाज को कायम रखना भी अपने आप में एक बात है तो करनाटर की जनता ने एक बार फिर से वो करके लिया बीजेटी के बड़े नेता है राम माधो चुनाओ के जब नतीजे साफ होने लगे तो उन्होंने बयान दिया कि RSS का बहुत बड़ा रोल रहा उसके कैडर का बहुत बड़ा रोल रहा हमारी जीत के पीछे तो वहीं से क्या ये तीसरा रीजन हो सकता है जो कैडर बूथ लेवल मैनेजमेंट की जो बात की आती है बहात रीजन दा पार्टिंग उसमें RSS का योगदान रहा ये तीसरा कारण हो सकता है जो चुनाओ के ठीक पहले 8 महिने, 7 महिने पहले वो जाती है उन शेत्रों में लोगों से बाचित करती है और वहां से चीजें लेकर के आती है और इस बार की यादिते बात करें इस बार चुनाओ की तो करीब 10 लाख पार्टी कारेकरता कॉंग्रेस में पहले हुए थे कॉंग्रेस के करीब 224 सांसच जो है वो अपने अपने शेत्रों में वहां के जो 224 सीटे हैं वहां पर लगे हुए थे इसके नीचे जाते हैं तो बूत मैनेजमेंट लेवल पर बहुत जो है हर बूत पर एक एक उनके बूत मैनेजर लगे हुए थे उसके नीचे पन्ना प्रमुक लगाए गए थे, उनके नीचे अर्थ पन्ना प्रमुक लगाए गए थे, तो Congress में अर्थ पन्ना प्रमुक के माइने ये है कि करीब हर 50 आदमी पर एक आदमी लगाए गया था कि वो उसके बारे में पूछे, और उससे बात करे जाने कि क्या तो यह बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि एक दिन जो है आप भले करनाटर की जनता कंणड जो है समस्ती है और पीम मोदी हिंदी में बोलते हैं तो वहाँ पर जाकर के जो बाते हैं फिर कंणड की स्थानी जनता जाकर के उन्हीं बातों को उनको बताती है जो अगले दिन बिजेपी अब अपना चुनाव प्रचार करती है जिस तरह का जो है महायुद्ध वो चलता है उस लेवल पर जाकर के वहां कॉंग्रिस फेल रही है तो बिजेपी ने जो जीत हासिल की है उसमें बहुत बड़ा योगदान उसके स्थानी अकारे करता हूं और जो लोगों से जूड करके एक-एक आदमी के दर्वाजा खट-खटाने एक-एक परिवार का दर्वाजा खट-खटाने की जो जीत है वो सबसे बड़ी जीत है यह चुनाव प्रचार का जो पैटर्न रहा है नरेंद्र मोधी जब से गए एक मई दो मई से उन्होंने शुरुआत की थी रहुल गांधी भी डटे थे दो महीने वहाँ पर डटे थे और उनके भी देर सारे इस्तार पुछारक गए थे और कैसे बीजेपी का चुनाव प्रचार अलग रहा जो उसको सफलता दिनाने में जादा सहायक से दुआ यह जो बहुत करीब और बहुत जरूरी सवाल है आद लेकिन नीतियां खराब रही रहुल गांधी की जो जाकर के जो मैनेजमेंट है चुनाव का जिस तरह से चुनाव जीते कैसे आपने जनता को यह समझाया तो कि आपकी पार्टी कॉंग्रेस जो है लोगों के हितकारी है जनता के साथ आप गए लेकिन उस पर्टिकुलर एक स टनाथ में किया जो उनके दूसरे रण इतिकार कर रहे थे वही पर जो है राम माधो काम कर रहे थैराम माधो विजय पी के सांड़ सर्फय हैं और वे जुए चुनाव के प्रबंधक थे तो राम माधो का लोता काम यही था कि कि सीट पर किस आदमी को खड़ा किया जाय और वो किस तरह से जीतेगा, जो seat पर आदमी खड़ा हो रहा है, उसके जीत के लिए क्या योगदान है, वो करीब धाई लाग से तीन लाग है, तो उस धाई तीन लाग लोगों में क्या कौन सा फेक्टर काम करेगा, कहाँ पर महिला मिद्वार को अपना टिकट दे कहाँ पर, कॉंग्रेस भी यह सारी चीज करती है, लेकिन लगातर जो है, जो बीते चुनाओं में, 2007 के बाद से एक रुख चल रहा है, कि जनताजी से देती है, उसे सपस्ट बहुमत दे रही है, बिल्कुल, यह एक ट्रेंड चल रहा है, बिल्कुल, नरेंदर मोती ने नमुएक के जर जिती महिला मोर्चा के करता हूं को, कि आप बूथ लेवेल पर लोगों को ले जाएए, प्रेजित करिये कि वो जाकर भारती जंदा पार्टी को वोट दें, तो बूथ लेवेल अगर आप बूथ जीत जाते हैं, तो फिर आप विदान सबाद जीतेंगे, विदान सबाद ज आई है सत्ता में, बीत्ते दिनों से, उसमें अमित्षाहद ने प्राथमिक उनका काम माना जाता है, कि वे दूसरी पार्टी के उन नेताओं को, जो अपनी पार्टी से नाखुष है, या अपनी पार्टी के पक्ष में नहीं है, उनको अपनी तरफ खीच लेते हैं, तो ये चीज जो है करनाटक में भी काम किये और लगातार कांग्रेस के कुछ एक नेता बीजेपी में सामिल हुए, बीए सद्रप्पा के पास खड़े करने के लिए कांग्रेस के पास कोई मजबूत दावेदार नहीं था, कोई ऐसा प्रत्याशी नहीं था, जबकि दूसरी वोज करें, तो सिधरमया के खड़े करने के लिए, बीजेपी के पास श्री रामलू थे, वे बादामी में सीट लड़े थे, वे बादामी में चुनाव लड़े, और बादामी में उन्होंने सिधरमया को जबर्दस्तक कर दी, सिधरमया केवल 2 या 3,000 वोटों से आगे चल रहे है वो हाला कि जीट के तरफ है, सिधरमया एक सिभचाते हैं, और चामुन देशवरी में हार गये हैं, तो चामुन देशवरी में हारने का कारण बीजेपी नहीं रही, तो यहां पर भी बीजेपी ने बड़े अच्छे से काम किया, कि उन्होंने जहां मौका देखा, कि जहां जहां पर GDS का गढ़ है, जो दक्षणी करनाटिका का छेतर है, मैसूर का छेतर है, तो वहां पर बीजेपी ने उतना दम नहीं लगाया, ऐसा अभी लगातार बाते हो रही है, कि जहां दम नहीं लगाया, तो जो चामुन देशरी सीट पर हारने का का कारण हुए, जीटी द प्रश्टाचार के आरोप हैं या स्री रामलू को लेकर के आये जो उनके साथ पहले बीजेपी नहीं उन्हें बाहर किया था या रेड़ी बंधों को उन्होंने वापस टिकट दिया जिनको बाहर किया था बीजेपी ने किसी समय में तो उन चीजों को लेकर के वापस आये तो तो वह राजनी थी BJP की, जो उसके उपर भारी पढ़ सकती है, वही उसके वह सबसे जादा फायदा पहुचाई, और इस बात का इलहम था, इस बात की जानकारी, कही जाये तो पहले से ही अमिच्रा को थी, अगर नहीं होती तो वह उकल लेकर के क्यों आते, और उन्होंने था कि जो उन्हों की रणनी थी थे, वापस लाने की, जो KGP को विलाय करने की रणनी थी या जो BSR कॉंग्रेस की BJP में विलाय करने की रणनी थी, वो कारगर थी, बिलकुल, तो अभी इस बड़ दो बज के 18 मिनट दो पहर के हो चुके हैं, इस्तिती लगबग साफ है, एक बा सीटें जीत चुकी है, 66 सीटों पर आगे है, कुल मिलागर 75 सीटों पर उसकी बढ़त बनी हुई है, जनता दल सेकुलर 4 सीटें जीत चुकी है, 35 सीटों पर आगे हैं, और कुल मिलागर 49 सीटों पर उसकी बढ़त बनी हुई है, इसके अलावा, KP, JP पार्टी जो है, एक सीट जीजे चुकी है और इक ही सीट पर उसकी खुलिणा के बढ़त है और एक निरदली प्रतियाशी आगे बढ़त बनाया हुए है। अगर वोट शेयर की बात के गनारे किसको सबसे जयादा वोट शेयर मिल रहा हैं। सबसे ज़्यादा वोट सेवर INC को हैं कॉंग्रेस को है 37.9 फिजदी वोट कॉंग्रेस को मिले हैं लेकिन उनके पास सीटें जो है अभी 74 ही आ रही है और इसके बाद BJP का नंबर है 36.5 फिजदी वोट उनके पास हैं जनता दल सेगुलर को 18.1 फिजदी वोट मिल रहे हैं और जो निर्दली उमिदवार हैं उनके खाते में 3.9 फिजदी वोट जाते हुए दिखाई दे रहे हैं ब्यस्पी के लिए अच्छी बात है कि 0.3 फिजदी वोट पाने के बाद भी उनका एक उमिदवार आगे चल रहा है इसी तरीके से के पी जपी जो पार्टी है वो 0.2 फि जाये तो करनाटक में कॉंग्रेस के पास देने के लिए कुछ अच्छा नेरेटिव था नहीं वही पुरानी बाते वही पुराने वादे थे तो करनाटक जनता ने सुझा क्यों ना एक नई पार्टी को एक नया मौका दिया जाये और शायर करनाटक विदान सभा चुनाव जल्ड की खास कभरेज के लिए आप हमारे साथ बने रही है हमारे यूट्यूब चैनल लोकमत न्यूज हिंदी पर और हमारे फेस्बुक पेस को भी लाइक कर सकते हैं लोकमत न्यूज हिंदी के नाम से पल-पल की अपडेट एक एक छड़ की खबर के लिए आप हमारी झाल झाल